नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो लाइव मार्केट चल रहा है उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें नज़र आ रहे हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver MCX का चार्ट। दोस्तों, कल हमने देखा कि सिल्वर में गैप अप ओपनिंग से शुरुआत हुई थी और मार्केट में वहीं से एक अप ट्रेंड जो था वो कंटिन्यू था। ऊपर के लेवल्स हमें कंटिन्यू देखने को मिल रहे थे, मार्केट ऊपर गया। यहाँ पर मैंने कल आपको दो चीज़ें बताई थी कि या तो आप फ्रेश सेलिंग यहाँ पर करके सिक्सटी थ्री थ्री हंड्रेड का, वो सिक्सटी फोर थ्री हंड्रेड का एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, या फिर सिक्सटी थ्री वन फिफ्टी के नीचे आप सेल करें। तो जिन्होंने यहाँ सेल करा होगा ऑब्वियसली उनका स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ है और मार्केट वहाँ से कंटिन्यूसली एक स्ट्रेंथ लेके ऊपर की तरफ बढ़ता रहा। अभी भी हम देख रहे हैं कि मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग हुई है और मार्केट अभी करंटली जो है वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास कहीं ट्रेड कर रहा है। आगे का क्या व्यू है, कैसा हमें लग रहा है कि मार्केट कहाँ तक जा सकता है। देखिए, एक चीज़ ज़रूर है जो अब कंटिन्यू अभी आने वाले काफ़ी टाइम के लिए रहने वाली है, जो भी गिरावट आएगी वो गोल्ड में हमेशा ज़्यादा आएगी और आ, सिल्वर में तेज़ी जो आएगी वो सिल्वर में ज़्यादा स्पीड से आएगी। तो यही चीज़ हमने अभी पिछले कुछ दिनों में ऑब्जर्व की है। हम देख रहे हैं कि सिल्वर वापस अपने लास्ट टाइम जो इसने एक हाई लगाया था सिक्सटी फाइव थाउजेंड के ऊपर का, सिल्वर अभी वापस अपने उन प्राइसेस को होल्ड करके ऊपर अभी स्टेबल है। पर गोल्ड में एक हाई लगा था फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर का, गोल्ड अभी वहाँ से भी चार सौ पाँच सौ पॉइंट अभी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो ये एक स्ट्रॉन्ग साइन है इस चीज़ के कि आपको अगर कुछ भी, अगर आप थोड़ा सा शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए आप सोच रहे हैं कि आने वाले तीन चार महीने में, तो आपको अगर कुछ इस तरीके का एक ट्रेंड लेके आप चल रहे हैं तो आपको गोल्ड में सेलिंग और सिल्वर में आपको बाइंग करनी चाहिए। देखिए, इंट्राडे में आपका ज़रूर ये होगा कि एक दिन गोल्ड बढ़ गया और सिल्वर नहीं बढ़ पाई, वो इंट्राडे में आपका एक दो दिन कुछ ऐसे आ सकते हैं, पर over a period of time, मतलब पंद्रह दिन, महीना या दो महीने, इतने टाइम पीरियड का अगर आप देखेंगे तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट आपको होता हुआ नजर आएगा अगर आप गोल्ड सेल और सिल्वर बाय करके चलेंगे। खैर, ऐसा बहुत कम ट्रेडर्स करते हैं, पर यह भी एक तरीका रहता है ट्रेड करने का। तो हम सिल्वर के चार्ट पे कंटिन्यू करते हैं, थोड़ा सा आगे चलते हैं, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे यहाँ देखते हैं कि क्या किस तरीके का ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर मार्केट देखिए ऊपर गया, वहाँ से नीचे आया, नीचे आने पर जो सेलिंग थी वो इतनी स्ट्रांग हमें नज़र नहीं आ रही थी, धीरे धीरे नीचे के लेवल्स लग रहे थे। यहाँ से मार्केट वापस एक रिकवरी दिखाता हुआ फिर वापस नीचे, नीचे में इसने इस लो को ब्रेक नहीं करा, इसके ऊपर से ही मार्केट ने एक टर्न लिया, मार्केट ऊपर गया फिर नीचे, और यहाँ से हम देख रहे हैं कि एक कंटिन्यूस एक अप ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। यहाँ तक आया, फिर गैप अप ओपनिंग, फिर मार्केट ऊपर। अभी फ़िलहाल इसमें ये वाली कैंडल नीचे की क्रिएट हुई है। तो एक जो ट्रेंड है मार्केट को 62,500 एक मैं प्राइस आपको बता, 62,300 का एक मैं प्राइस आपको बता रहा हूँ रेगुलर, जो अगर ब्रेक होता है तो उसके बाद मार्केट में एक अच्छी हम गिरावट देख सकते हैं। पर ऐसा मार्केट वहाँ तक गिरा नहीं, पहले यहाँ पर सपोर्ट मिला, फिर यहाँ सपोर्ट मिला, और इसी के ऊपर सिल्वर ने अभी तक अपने आप को सस्टेन कर रखा है। ऐसा नहीं है कि सिल्वर में और गोल्ड में कुछ इस तरीके का ट्रेंड बनेगा कि गोल्ड गिरता रहेगा और सिल्वर बढ़ती रहेगी। पाँच छः दिन का ट्रेंड, एक हफ्ते का, दो हफ्ते का, ये आपको ट्रेंड लगभग सेम दिखेगा। ये जो डिफरेंस है इनमें, ये तब तक बढ़ेगा जब मार्केट एकदम से ज़्यादा वॉलेटाइल होगा, कि एकदम से बहुत ज़्यादा ऊपर गया फिर एकदम से गिरा, तो उस बढ़ने और गिरने में गोल्ड कम बढ़ेगा और गिरेगा ज़्यादा, सिल्वर बढ़ेगी ज़्यादा और गिरेगी कम। तो एक इस तरीके का एक सिनेरियो बना रहेगा। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट में एक गिरावट थी, उसके बाद एक स्ट्रेंथ जो थी वो बननी शुरू हुई। यहाँ पर हमें 65,800 समथिंग का कुछ एक हाई लगा, उसके बाद मार्केट में एक थोड़ी करेक्शन स्टार्ट हुई और मार्केट ने यहाँ से कर्व लिया है ऊपर की साइड में। ये आप देख रहे हैं कि इस तरीके से सिल्वर का जो मोमेंटम है वो ऊपर की तरफ बन रहा है। आगे का क्या व्यू है, कैसा रह सकता है कैसा नहीं। एक चीज़ यहाँ बहुत क्लियर हो रही है हमारे सामने कि 65,000 के ऊपर मार्केट एक बार अपने एक रेजिस्टेंस को बना चुका है, ठीक है। स्ट्रेंथ ज़रूर है, पर इस रेजिस्टेंस को वापस ब्रेक करना वो थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर रह सकता है सिल्वर के लिए अभी। और दूसरी चीज़, कल मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि एक बार सिल्वर में सेलिंग आनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तब तक उस अप ट्रेंड को मैं फेवर नहीं करूँगा। एटलीस्ट 63,000 के आसपास का प्राइस अगर नहीं मिलता तो इस अप ट्रेंड को मैं बिल्कुल अवॉइड करूँगा, ना तो उसमें बाइंग या सेलिंग कुछ नहीं करूँगा। अप ट्रेंड ऊपर जा रही है सिल्वर, जाने दूंगा। तो वहाँ पर मेरी कोई फ्रेश बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ एक ही रिकमेंडेशन रहेगी कि सेलिंग के लिए अभी वेट करें, मार्केट से बाहर बैठे रहें।
तो 63,000 के आसपास तक का लेवल जब तक नहीं आता तब तक मेरी कोई फ्रेश बाइंग की रिकमेंडेशन अभी फ़िलहाल नहीं है। पर यहाँ पर हमें एक चीज़ देखने को मिल रही है कि मार्केट ने कर्व लिया है जो अप ट्रेंड के लिए अच्छा बना हुआ है। अगर ये रेजिस्टेंस लेवल ये वाला ब्रेक हो जाता है तो सिल्वर में और ज़्यादा अच्छे से स्ट्रेंथ बननी शुरू हो जाएगी। अदरवाइज़ ये बिल्कुल अभी अपने रेजिस्टेंस लेवल के आसपास है। यहाँ पर इसमें और थोड़ी सी कैंडल्स ऐसी क्रिएट होके थोड़ा सा भी अगर डाउन साइड का एक व्यू बनना शुरू हो जाएगा तो वो इसमें एक टर्न ले आएगा। जो ये कर्व ऊपर की साइड बन रहा है, इस कर्व के ब्रेक होते ही मार्केट नीचे की तरफ भी गिरना शुरू हो जाएगा। फिलहाल इन लेवल्स पे फ्रेश पोजीशन कोई भी बनाना थोड़ा सा गलत रहेगा, ठीक है। और थोड़ा सा आगे चलते हैं, चार घंटे के टाइम फ्रेम पे देखते हैं किस तरीके का ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट नीचे गया, ऊपर गया, नीचे गया, ऊपर गया, एक जिगजैग पैटर्न चल रहा था। फिर उसके बाद मार्केट में स्ट्रेंथ बनी और ये डाउन साइड आनी शुरू हुई। काफ़ी नीचे के लेवल्स हमने देखे, 57,000 समथिंग का कुछ लेवल टच हुआ था और उसके बाद मार्केट में ये बाइंग बनी, अप ट्रेंड आया। यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये वाला प्राइस और उसके बाद अब ये वाला प्राइस, ये अगर बाइंग कंटिन्यू रहती, वो गोल्ड की वजह से थोड़ा सा उसने एक डिसकंटिन्यू हो गई ये जो अप ट्रेंड था। तो अभी फ़िलहाल ये ज़रूर हो सकता है कि अब ये अपनी इस स्ट्रेंथ को थोड़ा सा और ऊपर की तरफ कंटिन्यू रखने की कोशिश करे, पर इसमें 65,800 के आसपास का ये हाई लगा हुआ है, 66,800 या 600 पता नहीं कुछ ऐसा ही कुछ लेवल था, वहाँ का ये हाई लगा हुआ है। तो लगातार इसमें हर हज़ार पॉइंट पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस इसे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर ये भी एक रीज़न है कि फ्रेश बाइंग अभी मैं थोड़ा सा आप, अभी आपको अवॉइड करने को कहूँगा। अगर इसी रन में वो बाइंग चलती रहती तो थोड़ा सा हम पॉजिटिव रहते। अभी फ़िलहाल यहाँ पर थोड़ा मार्केट को कंसोलिडेट होके नीचे आना चाहिए और उसके बाद कि सेलिंग किस तरीके की आ रही, किस तरीके की नहीं आ रही, फिर अगर मार्केट यहाँ से टर्न करने की कोशिश करता है तो ही मैं उस चीज़ को ज़्यादा सपोर्ट करूँगा कि अब बाइंग का हम ट्रेंड लेके आगे चल सकते हैं। अब पर वो लेवल्स कौन से होंगे उनकी भी अभी हम बात करेंगे। थोड़ा सा और आगे चलते हैं डेली चार्ट्स पे। यहाँ हम देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। मार्केट ये देखिए ऊपर गया, काफ़ी ऊपर के लेवल्स उसने टच किए 78,000 और वहाँ से मार्केट में करेक्शन आई। यहाँ एक साइडवेज ट्रेंड लेके मार्केट थोड़ा सा करेक्ट हुआ, ऊपर गया। यहाँ पर अभी अगर ये थोड़ा सा करेक्ट होके नीचे जाना शुरू करता है तो इस बार सिल्वर में भी इस तरीके की एक एक डाउनफॉल हमें देखने को मिलेगा, जो जिस डाउनफॉल में एंटर करने से सिल्वर ने अभी अपने आप को बचा लिया है पिछले जो गिरावट आई थी उसमें। ठीक है, अब हम वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ पर हम उन लेवल्स को डिस्कस करने की कोशिश करते हैं जो हमारे लिए आज वाले सेशन में आने वाले टाइम में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखिए सबसे पहला जो प्राइस है वो सिर्फ इंट्राडे के लिए वो है सिक्सटी फोर थाउज़ेंड एट हंड्रेड। अभी तक ये लगा नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पर, यहाँ का प्राइस है। ये अगर ब्रेक होता है और इसके नीचे मार्केट सस्टेन करने लगता है तो थोड़ा सा एक इंट्राडे में कंसोलिडेशन फेज में सिल्वर एंटर कर जाएगी, फिर उसका वापस हाई ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर हो जाएगा। तो sixty four thousand eight hundred इस प्राइस को आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, इसके नीचे अगर मार्केट सस्टेन करता है, सिर्फ टच करना काफ़ी नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट प्राइस जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस प्राइस के नीचे वो प्राइस है सिक्सटी फोर थाउजेंड। इस प्राइस के नीचे मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आपको सेलिंग में ज़रूर एंटर करना चाहिए। सिक्सटी फोर थाउजेंड का लेवल अगर गिरते हुए ब्रेक हो जाता है तो, और ये सिर्फ प्योरली इंट्राडे। देखिए यहाँ पर हमारा ट्रेड कुछ इस तरीके से रह सकता है कि सिक्सटी फोर थाउजेंड के ब्रेक होते ही हमने एंटर किया और स्टॉप लॉस अभी का जो भी ये हाई लगा हुआ होगा, ये हाई या फिर हो सकता है इस हाई को ब्रेक करके एक और फ्रेश हाई पचास या सौ रुपये या दो सौ रुपये ब्रेक करके मार्केट का बन जाए, तो वो हम हाई लेके अपनी एक सेलिंग की पोजीशन में एंटर कर जाएंगे। उसका बेनिफिट हमें ये होगा कि अगर मार्केट में एक थोड़ी सी भी डाउन साइड कंटिन्यू रहती है तो लगातार इसमें ऐसे ऐसे लेवल्स हैं जो ब्रेक करते ही मार्केट में सिल्वर में एक अच्छा क्रैश हमें देखने को मिल सकता है। तो वो पोजीशन हमारे लिए बहुत अच्छी होगी सिक्सटी फोर थाउजेंड, ठीक है। जब तक ये ब्रेक नहीं होता आप सेलिंग, फ्रेश सेलिंग थोड़ी सी आप अवॉइड कीजिए, और अगर ये ब्रेक हो जाता है तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा इस हाई का आप स्टॉप लॉस लेके आप मार्केट में सेलिंग ज़रूर करें, ठीक है। उसके नीचे मतलब सिर्फ वहाँ भी मैं आपको यही बोल रहा हूँ कि सिर्फ टच करना काफ़ी नहीं है, मार्केट नीचे अगर सस्टेन करता है तो ही आप एंटर करें। और इससे जो नेक्स्ट प्राइस है वो तो ऑब्वियसली वो वही है sixty two thousand three hundred. इसके ब्रेक होने के बाद फिर इसके भी ब्रेक होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस बन जाएंगे, और ये ब्रेक नहीं होता तो तब तक आप कोई भी फ्रेश पोजीशन ना लें। तो sixty two thousand three hundred break होता है, फिर उसके बाद जो नेक्स्ट प्राइस है, अभी तक मैं आपको बताता था सिक्सटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसे आप फिर भूल जाइए। अब अगर ये ब्रेक होता है तो मार्केट में एक क्रैश लगभग कंफर्म जैसा ही है, और इसके बाद जो फ्री स्पेस इसे मिला रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा। फिर नेक्स्ट प्राइस यहाँ होगा fifty eight thousand eight hundred पे, ठीक है। तो इसका ब्रेक होना बहुत ज़्यादा इसे स्पेस देगा नीचे में, तो बहुत ध्यान से आप मार्केट में बने रहिए। ये प्राइस ब्रेक करना मतलब सिर्फ वेट करना है कि सिक्सटी फोर थाउजेंड वहाँ पर हम छोटी सी पोजीशन चाहे बिल्डअप कर सकते हैं सेलिंग की, और sixty two thousand three hundred पे हम थोड़ी ज़्यादा पोजीशन या फिर उतनी ही पोजीशन को हम और बिल्डअप कर सकते हैं, तो उससे हमारी पूरी पोजीशन हो जाएगी। और फिर हम जैसे भी पार्शियल एग्जिट हमने यहाँ कर लिया और बाकी का जो हुआ उसे हम होल्ड करके आगे के लिए कैरी ओवर करके चलते चल रहे हैं, तो इस इस तरीके से हम आगे ट्रेड कर सकते हैं। तो ये था मेरा Silver MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए मैं Market Report. धन्यवाद।